सबको मेरा दिल से नमस्कार। जगत कि रचना का और एक टॉपिक को मैं आप सभी को स्वागत करता हूं। आज का टॉपिक है उत्पत्ति छः का बारह से तेरह। बारह के पद में अनुसार परमेश्वर ने देखा कि पृथ्वी भ्रष्ट हो चुका है। परमेश्वर की विचार के अनुसार पृथ्वी में पाप की मात्रा इतना बढ़ गया था कि वो चिंता की बाहर था। लिखा है सारे प्राणी भ्रष्ट हो चुके हैं। तो एक चीज को ध्यान दीजिए, पृथ्वी में इंसान की सिवा दूसरे प्राणी भी थे। इंसान ने गलती किया, लेकिन अब परमेश्वर ने इंसान के साथ साथ सारे जानवर पंछी को भी विनाश करेंगे। इसका दो वजह है। पहला, जिस गिरे हुए दूतों ने पृथ्वी पर अपना वंश को बढ़ाए थे, परमेश्वर की योजना के मुताबिक उनके परिवार पूरी तरह से नाश होंगे। दूसरा, परमेश्वर इतना पवित्र है, उसके सामने पाप रह नहीं सकता, इसलिए सिर्फ इंसान पाप करने के बावजूद इंसान के साथ साथ इंसान के साथ रहने वाले जानवर पंछियों को भी वो नाश करेंगे। इसी से अनुमान कीजिए परमेश्वर कितना पवित्र है और वो कितना पाप को नफरत करता है। तेरह पद में परमेश्वर ने कह रहे हैं कि सारे प्राणियों को अंतिम समय आ चुका है, मतलब पृथ्वी परमेश्वर की नज़र में भ्रष्ट हो चुका है, इसलिए परमेश्वर सारे प्राणियों को नाश करेंगे। मतलब हम पृथ्वी को भी नष्ट करेंगे और प्राणियों को भी नष्ट करेंगे। परमेश्वर के वचन को ज़्यादा सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में। धन्यवाद।